मनसौर में पूर्व नगरपाली का अध्यक्ष और वर्तमान पार्शुद राम कोटवानी को मनसौर कोटवाली पुलिस ने नगरपाली का परिशुद के बाहर से गिरफतार किया जहां से कोट में पीश किया गया क्योंकि राम कोटवानी पर धोकाधड़ी के मामले में एफायार दर्ज की गई थी जिसके बाद आज थानक कोटवाली पुलिस ने राम कोटवानी को गिरफतार कर लिया है मिले जानकारी के अनुसार कोहिनूर नीधी नामक संस्था में गरीब मजदूर व्यापारी खाताधारकों के साथ धुकादड़ी की गई जिसमें खाताधारकों की जमापुंजी की परिपक्ता अवधी पूरी होने पर भी संस्था द्वारा 300 खाताधारकों का लगभग एक करूर मूल और उसका व्याज नहीं लोटाया जा रहा था और लगतार खाताधारकों को गुम रहा किया जा रहा था पुलिस ने संस्था के दो डायरेक्टर रईस और आदिल रंग्रेस के खलाफ 420 का प्रकरन तो दर्ज कर लिया लेकिन राम कोटवानी पर अभी तक कोई कारवाही नहीं हुई थी लेकिन पुलिस त्वारा राम कोटवानी के खलाफ थाना शहर कोटवाली में अफायर दर्ज ह होने के बाद आज नेकरपाली का परिशित के बाहर से गिर्फतार किया गया मनसाओर से पंकच दास परागे की रिपोर्ट